नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सावन का महीना, भोलेनाथ का प्रिय महीना, बहुत पवित्र महीना, भोलेनाथ को समर्पित महीना। इस महीने में भोलेनाथ के जितने भी उपाय किए जाते हैं, जिन भी परेशानियों को दूर करने के लिए, वो पूर्णतया सफल होते हैं, सौ प्रतिशत सक्सेस होते हैं। इस बात को मान के चलें। और ये जो महीना है, इस महीने में आपको नहीं चूकना चाहिए, नहीं इस महीने को गंवाना चाहिए। इसमें जितने भी हो सकें आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी परेशानियों को दूर करने के लिए, चिंताओं को दूर करने के लिए उपाय करें। आज का हमारा उपाय उन बच्चों के लिए है जिनकी उम्र निकलती जा रही है और विवाह के योग नहीं बन पा रहे हैं। इस उपाय को माता-पिता करें, कर सकते हैं, और इस उपाय को अगर माता-पिता ना कर पाएँ तो बच्चे भी कर सकते हैं। विशेष तौर से ये कहूँगी कि अगर इस उपाय को माता-पिता करते हैं तो सौ प्रतिशत ये सक्सेस होंगे, इतना मैं दावे से कहती हूँ आपको। आप ज़रूर करें इस उपाय को। आपको शीघ्र विवाह के लिए करना क्या है, इस उपाय को करने के लिए आपको शुक्र सॉरी बुधवार का दिन चाहिए। आपको बुधवार का दिन चाहिए आपको पहले, चूँकि आज मंगलवार है और मैं आपको उपाय दे रही हूँ शुरू में ही। आप इस उपाय को बुधवार को शुरू कर लें और अगर इस गुरुवार को ये उपाय आप ना कर पाएँ, यानी कि बुधवार पहले दिन शुरुआत करनी है और इस उपाय के समापन होगा गुरुवार को, और अगर इस गुरुवार को ना कर पाएँ <clears throat> तो आप आगे जो नारियल पूर्णिमा आ रही है, यानी कि ग्यारह तारीख का जो गुरुवार आएगा, उस गुरुवार को आप इस उपाय को कर सकते हैं। देखिए आपको करना क्या है कि बुधवार की रात को आपको पांच हल्दी की गांठ लेनी है। पांच हल्दी की गांठ बुधवार को ले लीजिएगा। सायंकाल में थोड़ा नहा लीजिएगा। ऐसा ना करें कि रखना ही है, आज कौन सी पूजा करनी है तो कल पूजा करेंगे जब नहा लेंगे, ऐसा मत करिएगा। थोड़ा सा स्नान ध्यान करके <clears throat> उसके बाद से पांच हल्दी की गांठ, उसके साथ एक सुपारी, एक पीले कपड़े में बांध के लपेट के उसको बांध ले चाहे लपेट लें। मैं ऐसा आपको गांठे वांठे लगाने के लिए नहीं कह रही हूँ, चाहे उसको आप एक आध गांठ लगा के बांध भी सकते हैं <clears throat> और उसको लपेट भी सकते हैं। और इसको आप विष्णु भगवान के सामने समर्पित कर दें, उनके सामने रख दें इस उपाय को, <clears throat> इस सामग्री को, सॉरी।
सामग्री को विष्णु भगवान के सामने विनती प्रार्थना करते हुए अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए, अगर माता-पिता कर रहे हैं तो बच्चों के लिए विवाह की प्रार्थना करें कि शीघ्र विवाह के योग बने, और अगर बच्चे कर रहे हैं खुद तो वो खुद भी अपने लिए प्रार्थना करें। अब ये रात भर विष्णु भगवान के आगे ये सामग्री पड़ी रहेगी। अब अगला दिन जैसे ही होगा, आप नहा धो के तैयार हो जाएं, पीले वस्त्र पहन लें उस दिन, और विष्णु भगवान के सामने उनकी पूजा आराधना, धूप दीप सब चीज़ उनकी करने के बाद गुरुवार को ये पोटली जो है आपकी 5 हल्दी की गांठ, एक आपके उसमें सुपारी रखी हुई जो है, इसको आप उठा लें। उठाने के बाद इसको भोलेनाथ के मंदिर जाना है। अब अब आपको ये कहोगे कि भोलेनाथ को तो हल्दी चढ़ती नहीं है जी, तो क्या करेंगे वहाँ पर जाके? हाँ, आपको भोलेनाथ के आ, के मंदिर में इसको अर्पित करना है, भोलेनाथ शिवलिंग पर अर्पित नहीं करना है। आपको शिवलिंग पर अर्पित नहीं करना है, भोलेनाथ के मंदिर में अर्पित करना है आपको। ये भोलेनाथ के मंदिर में आप अर्पित करें आएँ। और ये आप सावन में शुरू करके 5 गुरुवार ऐसा कर लें, यानी कि बुधवार से शुरू करके गुरुवार को इस उपाय को समापन करें और 5 गुरुवार ऐसा करें आप। और जब आप सामग्री अर्पित करने जाएं तो तब वहाँ पर एक घी का दीपक भी जला के आएँ, भोलेनाथ के आगे, माँ पार्वती के आगे, उनके सामने एक घी का दीपक जलाएं और अपनी मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें। ओम पार्वती पतये नमः। बहुत आसान सा मंत्र है, हमेशा रट के रखें, अपने मन में लगातार इसे चलाते रहें और ये वहाँ आप इस उपाय को कर लें। अब नेक्स्ट जो एक उपाय है उसको भी बताने वाली हूँ, छोटा सा उपाय है। इसके साथ ही एक ऐसा उपाय बताऊंगी जो सभी बेटे बेटियां जानते हैं, लेकिन इस महीने में वो कर लें इस उपाय को, इतना शायद उनकी याद में नहीं होगी ये बात, तो वो भी बता दूंगी। अब दूसरा जो हमारा उपाय है वो हमारा उपाय है 125 ग्राम हल्दी पाउडर। यहाँ पाउडर कह रही हूँ मैं, 125 ग्राम हल्दी पाउडर। ये सिर्फ एक ही बार का उपाय है जो अब शुरू कर, कर रही हूँ मैं, बता रही हूँ आपको कि 125 ग्राम हल्दी, घर में खुली हल्दी हो तो तोल के निकाल लें किचन में से, और अगर नहीं तो बाज़ार से 125 ग्राम हल्दी तुली हुई ले आएँ, पैकेट मिलता हो तो पैकेट ले आएँ। इसके साथ ही 125 ग्राम ही चावल घर में हो तो तोल के निकाल लें, अन्यथा बाज़ार से तुलवा के 125 ग्राम चावल ले आएँ। ये दोनों चीज़ें आप इसको आपको गुरुवार के दिन ही करना है। और आप जानते हैं पीछे वाला जो उपाय है हमारा शीघ्र विवाह के लिए, ये जो हमारी चीज़ें हैं दोनों, ये हमारी दान है गुरुवार के दिन, वो भी सावन में ही करना इसको, चाहे तो इस गुरुवार को कर लेना, चाहे अगले गुरुवार को करना, लेकिन ये दान एक बार ज़रूर करना है। और इसके साथ आप जानते हैं कि हमेशा जो दान होता है वो खाली दान नहीं किया जाता, उसके साथ दक्षिणा ज़रूर होती है। दान के साथ दक्षिणा जुड़ी हुई है तो दक्षिणा आपको साथ में लेनी है। दक्षिणा आप कुछ भी ले सकते हैं, मैं आपको नहीं कहूँगी कि आप पाँच रुपये लें, आप एक रुपया लें, आप ग्यारह रुपये लें, आप इक्कीस रुपये लें, आप कितने लें, लेकिन दक्षिणा साथ ज़रूर लेके जाइएगा। और इसको भी आपको भोलेनाथ के मंदिर में ही अर्पित करके आना है और दान मंदिर में दान करके आना है इसको। और जब दान करने जाएंगे इसको तो वहाँ पर आप एक घी का दीपक वहाँ पर भी भोलेनाथ के आगे, माँ पार्वती के आगे, उनके आगे जला के आएंगे। ये दान सिर्फ एक गुरुवार का है, अब दो गुरुवार बचे हैं, <clears throat> दोनों में से किसी एक गुरुवार को सावन में ही कर दीजिएगा और सावन में ही योग बन जाएंगे विवाह के। और जो पहले वाला है उसको शुरू करके आगे भादों आ जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन पांच गुरुवार <clears throat> पहले वाले उपाय को पांच गुरुवार पूरा करना है। अब जो अगला उपाय आपको बताने वाली हूँ वो है हल्दी डाल के नहाना <clears throat> और इसके साथ ही पांच चुटकी हल्दी किसी कागज़ में, गुलाबी कागज़ में लपेट कर और अपने तकिए के नीचे रखना। ये वैसे तो सारी बेटियां बेटे जानते हैं, लेकिन फिर भी सावन के महीने में किया गया ये उपाय बहुत ही चमत्कारी है, अद्भुत है। आपको या तो पांच गांठ हल्दी की ले लीजिए या पांच चुटकी हल्दी की ले लीजिए, गुलाबी कागज़ में डाल के और अपने <clears throat> तकिए के नीचे रख लें। सावन के महीने में रखें, आगे पीछे आप कभी रखते हैं कि नहीं रखते हैं, तुरंत विवाह के योग बनेंगे। और पांच गुरुवार के बाद इसे ले जाके पानी में प्रवाहित कर आइएगा। ये एक बेनिफिट टिप थी, ज़रूर करें इसको। सावन के महीने में बेटे बेटियां शीघ्र विवाह के योग बनेंगे तुरंत। <clears throat> Video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर, सब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि इसी तरह के video लगातार मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। Thanks.